दोस्तों आप देख सकते हो एक रिमोट से चलने वाला सुपर कार और इसका जो मास्टरमाइंड है बारह साल के लड़के हैं और वो झारखंड से हैं। और इसको सिर्फ मैंने इस वीडियो में हेल्प किया वीडियो बनाने में, क्योंकि उसको वीडियो से दिक्कत था। और आप भी अगर इस तरह का कार बनाना चाहते हो तो आप पूरा वीडियो को देखो, क्योंकि मैंने इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप समझाया और किस तरफ से इस कार को बनाया जाता है पूरा मतलब डिटेल्स में बताया। और ये रिमोट से चलने वाला कार है, कोई भी रिमोट हो आपके घर में, आप कोई भी रिमोट से इसको चला सकते हो बहुत ही कम खर्चे में। इसको ज़्यादा खर्चा नहीं पड़ा, लगभग ये साठ से सत्तर रुपया में ये कंप्लीट हो गया। तो चलिए दोस्तों मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। और स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि मैं बहुत ही मेहनत करके आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ, तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ले लिया है दो छोटे से टॉय व्हील्स और मैंने यहाँ पर लिया है कार्ड लॉक सर्कल। इसको मैं टॉय व्हील्स के अंदर डालकर इसे फेविक्विक की मदद से चिपका लेंगे। ये एक के ऊपर एक डालने के बाद बिल्कुल पुली की तरफ बन जाएंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, इस तरह से आपको डालना है और ये बिल्कुल पूरी की तरह बन जाएंगे, जिसको हम गियर भी कह सकते हैं। तो आपको पता लग जाएगा कि ये किस तरह से काम कर रहा है। आप पूरा वीडियो को इसको हम फेविक्विक की मदद से चिपका देंगे। आपके पास अगर हट ग्लू गन है तो उसकी मदद से भी आप चिपका सकते हो। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो अब हम ले लेंगे लॉलीपॉप के कुछ पाइप और इस पाइप को मैं टायर के शेप के शेप में डाल दूंगा फ्रेंड्स। आप देख सकते हो। अब हम दूसरा टायर लगा दूंगा इस तरह से। देखिए किस तरह से मैं लगा रहा हूँ। अब इसको मैं घुमा के दिखाऊंगा, देख, देख सकते हो आप ये किस तरह से घूम रहा है। तो इस तरह से घूमना चाहिए। अब हम ले लेंगे एक रॉबर्ट और जिसको मैं पुली के अंदर डाल दूंगा फ्रेंड्स। अब देख सकते हो इस तरह से पुली के अंदर मैं डाल दूंगा। यहाँ पर मैंने ले लिया है कार लोड का एक टेम्पलेट। इसको मैंने प्लास्टिक जो सरसों का तेल के डब्बे से काट कर बनाया और अब हम इसको इस तरीके से यहाँ पर टायर के टायर को फिक्स कर लेंगे इस तरह से, आप देख रहे हो। और यहाँ पर मैं फेविक्विक की मदद से इसको मैं फिक्स कर देंगे, आप देख सकते हो इस तरह से। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैंने हॉट ग्लू के मदद से मैंने इसको चिपका दिया। आप देख सकते हो इस तरह से आपको भी चिपका लेना है और ये बिल्कुल फ्री है, ये घूम रहा है, देख सकते हो आप इस तरह से।
अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसका जो आगे का टायर है तो इसको हम यहाँ पर फिक्स कर लेंगे। और ये जो आप देख रहे हो ये पाइप है, इस पाइप को मैं बीच में फिक्स कर लेंगे ताकि ये इधर उधर ना भागे। तो इसको मैं इस साइड में और इस साइड में हॉट ग्लू के मदद से इसको फिक्स करेंगे तो ये इधर उधर नहीं भागेगा। तो चलिए मैं फिक्स करके आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स अब हम इस तरह से कुछ कागज़ के टुकड़ा लेंगे और यहाँ पर फिक्स कर देंगे ये डीसी मोटर को लगाने के लिए। और ये डीसी मोटर 3.5 वोल्ट का है। तो चलिए हम यहाँ पर फिक्स कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर फिक्स कर दिया हूँ और अब इसके ऊपर मैं मोटर को फिक्स कर दूँगा। इस तरह से मैं मोटर को फिक्स कर दूँगा फ्रेंड्स। तो चलिए मैं मोटर को फिक्स करके आपको अभी दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स अब देख सकते हो मैंने मोटर को भी फिक्स कर दिया और इसमें बेल्ट भी लगा दिया, जो रबड़ है मैंने रबड़ भी लगा दिया। अब हम तो अब हम एक बैटरी लेंगे 3.7 वोल्ट का और इसको मैं यहाँ पर टेप की मदद से फिक्स कर देंगे फ्रेंड्स। चलिए हम टेप की मदद से फिक्स कर देते हैं। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने इसको फिक्स कर दिया हूँ टेप की मदद से। अब हम इसका कनेक्शन करेंगे। तो कनेक्शन करने के लिए आपको एक आईआर सेंसर लेना है क्योंकि मैं इसको रिमोट से चलाने वाला हूँ। और एक ट्रांजिस्टर लेना है, आप देख रहे हो बी डी एक सौ चालीस, इस इनका नंबर है बी डी एक सौ चालीस। और एक कैपेसिटर लेना है एक हज़ार एम एफ डी पच्चीस वोल्ट। तो चलिए अब हम इनको कनेक्शन करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं ये ट्रांजिस्टर को और आईआर को फिक्स कर लेता हूँ यहाँ पर। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इस ट्रांजिस्टर को सबसे पहले फिक्स कर देता हूँ। और इनका नंबर आपको बताया कि बी डी एक सौ चालीस है। और इनका डायग्राम भी मैं दे दूंगा इस कनेक्शन का ताकि आपका प्रॉब्लम ना हो। तो इस तरह से यहाँ पर मैं फिक्स कर लूँगा फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने ट्रांजिस्टर को फिक्स कर दिया। और इसका जो बीच वाला लेग है तो इसका बीच वाला लेग में मैं इसका जो मोटर का पॉजिटिव कनेक्शन कर दूंगा फ्रेंड्स। तो इसमें नेगेटिव पॉजिटिव कुछ भी लिखा नहीं है। तो चलिए मैं एक को पॉजिटिव बना देता हूँ इसको और इसका बीच वाला के साथ इस मोटर के एक पिन को मैं जोड़ देता हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने मोटर के एक लीड के साथ एक पिन के साथ मैंने ट्रांजिस्टर के बीच वाला के साथ कनेक्ट कर दिया। ये रेड वायर को आप देख सकते हो, आपको अच्छा से दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको डायग्राम भी दे दूंगा ताकि आपका प्रॉब्लम ना हो। अब हम इस सेंसर को फ्रेंड्स इसके ऊपर में फिक्स कर लेंगे, इस ट्रांजिस्टर के ऊपर में। तो चलिए मैं फिक्स कर लेता हूँ। तो देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने इस सेंसर को भी फिक्स कर लिया। और सेंसर का इस साइड वाला पिन आप देख रहे हो, ये हुआ इन पिन और इधर वाला हुआ आउट पिन। तो मैं इन पिन को इस ट्रांजिस्टर के एमीटर के साथ जोड़ दूंगा फ्रेंड्स। और इसी एमीटर से मैं बैटरी के पॉजिटिव को जोड़ दूंगा।
तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैंने ट्रांजिस्टर के एमीटर पिन जो है, एमीटर पिन के साथ मैंने सेंसर के इन पिन को जोड़ दिया और इसी पिन में मैं बैटरी के पॉजिटिव वाला जो वायर है, मैं रेड वायर को जोड़ूँगा। तो चलिए मैं अभी आपको जोड़ के दिखाता हूँ फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैंने इसको जोड़ दिया हूँ इस बैटरी के पॉजिटिव को और इस पिन में मैं कैपेसिटर का जो पॉजिटिव पिन है वो पॉजिटिव पिन इसके साथ जोड़ दूंगा। मैं यहाँ भी जोड़ सकता हूँ, यहाँ भी जोड़ सकता हूँ, क्योंकि ये वायर के द्वारा एक ही साथ जुड़ा हुआ है। तो चलिए मैं जो ट्रांजिस्टर के एमीटर है, एमीटर के साथ पॉजिटिव कंडेंसर के पॉजिटिव को मैं जोड़ देता हूँ। तो मैंने कंडेंसर का जो पॉजिटिव है उस पिन को जोड़ चुका हूँ फ्रेंड्स। अब बचा नेगेटिव पिन, तो मैं नेगेटिव पिन को ये जो बी डी एक सौ चालीस का ट्रांजिस्टर है इसके बेस में मैं जोड़ दूंगा फ्रेंड्स। इस पिन को इस तरह से मैं बेस में जोड़ दूंगा इस तरह से। चलिए मैं जोड़ देता हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैंने ये कंडेंसर का जो नेगेटिव पॉइंट है मैंने ट्रांजिस्टर के बेस के साथ जुड़ चुका हूँ और ये सेंसर का जो आउट पिन है उसको भी मैं कंडेंसर के माइनस पिन में जोड़ दूंगा, नेगेटिव पिन में जोड़ दूंगा। चलिए मैं जोड़ देता हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मैंने सेंसर के जो आउट पिन था उसको मैं कंडेंसर के माइनस से जोड़ दिया हूँ। अब बचा एक लेग यहाँ पर आप देख सकते हो, सेंसर का जो बीच वाला लेग है ये बचा हुआ है और यहाँ पर मोटर के जो एक पिन है ये बचा हुआ था, क्योंकि पॉजिटिव पिन मैं पहले ही जोड़ चुका हूँ, तो नेगेटिव वाला पिन बचा हुआ था। तो इस कनेक्ट ये जो बीच वाला है सेंसर का, ये बीच वाला पिन को मैं मोटर के जो खाली पिन है उसके साथ जोड़ दूंगा। और आपको इस कनेक्शन का डायग्राम दे चुका हूँ फ्रेंड्स, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसका सारा कनेक्शन हो गया है और इसमें सिर्फ मैंने मोटर को चेंज किया, क्योंकि ये जो मोटर था इसमें लोड नहीं ले रहा था, इसलिए मैंने दूसरा मोटर लगा दिया, ये मोटर ख़राब निकल गया। तो फ्रेंड्स देखिए ये बन के तैयार है और अब मैं अभी आपको चेक करके दिखाता हूँ ये किस तरह से काम कर। तो दोस्तों घर में पड़ा हुआ कोई भी रिमोट आप ले सकते हो, डीटीएच का हो, टीवी का हो, कोई भी रिमोट में ये काम करेगा फ्रेंड्स। तो कोई एक रिमोट में जैसे ही आप बटन दबाइएगा तो ये चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने किस तरफ से इसको बनाया। तो आप कोई भी रिमोट से इसे चला सकते हो, इस तरह से कोई भी रिमोट से। जैसे ही मैं बटन को प्रेस करूँगा तो ये चलने लगेगा। देखिए मैं इसको प्रेस किया तो ये चलने लगा। तो मेरे वीडियो को अगर अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंड्स और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो thank you, thank you so much.